लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था डिलीवरी रूम में क्या क्या होता है। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, आप सबको बहुत पसंद आई। उसके बाद बहुत सारे कमेंट्स आए कि अब आप सी सेक्शन के बारे में भी बताओ, क्योंकि उसमें मोस्टली मैंने नॉर्मल डिलीवरी के बारे में आपके साथ शेयर किया था। तो सी सेक्शन में क्या होता है, क्यों होता है, कैसे होता है, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, इसके बारे में पूरी बारीकी से डिटेल में मैं आपको बताने वाली हूँ। ये वीडियो भी और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। आप गर्ल हो, बॉय हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, आपको ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि जिंदगी के किसी न किसी मोड़ पे आप पेरेंट जरूर बनोगे और हो सकता है आपकी डिलीवरी नॉर्मल हो या फिर सी सेक्शन हो। पता हर चीज का आपको होना चाहिए। जब चीजें पहले से पता होती है, अवेयरनेस और एजुकेशन होती है, तो जब वो वक्त आता है तो डर कम लगता है, या फिर आपके नियर बाई कोई हो तो आप उसको अच्छी सलाह दे सकते हो। इसी तरह की एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन को देखते रहने के लिए Be Natural को सब्सक्राइब जरूर कर देना। आप देख रहे हो Be Natural, मैं हूँ रेखा। बात करेंगे सी सेक्शन के बारे में। Without further ado let's get started. एक बात का ध्यान रखो, अगर आपको छोटी छोटी वीडियोस देखना पसंद है तो मेरा नया चैनल है रेखा शर्मा, छोटी छोटी वीडियोस के लिए उसको सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। उसका लिंक पिन कमेंट और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। And I am also pregnant, तो मेरी प्रेगनेंसी जर्नी के व्लॉग्स अगर आपको देखने हैं तो मिस्टर एंड मिसेस प्रिंस मेरा व्लॉग चैनल है, वहां आकर के मेरी personal life journey pregnancy vlog देख सकते हैं। बहुत जल्द डिलीवरी हो जाएगी, मतलब कुछ ही महीने रह गए हैं, तो do follow me there also.
Guys, Purplle पे चल रहा है biggest sale, Purplle I heart beauty sale, जहां आपको up to fifty percent off मिल जाएगा बहुत सारे ब्रांड्स में, चाहे वो skincare हो या मेकअप हो। सो चेकआउट कीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल। फिलहाल मैं आपको दो हाइलाइटर दिखा रही हूँ जो कि NY Bae ने न्यूली लॉन्च किए हैं। गोल्ड और रोज़ गोल्ड और शिमरी, बहुत सारे शेड्स में, वैरायटीज़ में है। मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। सिंपली उसको लेके अपने फेस के हाई पॉइंट्स पे लगा लो और चेहरा बहुत ही नेचुरल ग्लो, लाइट वेटेड और नाइस पिगमेंटेशन देता है। इजीली ब्लेंड हो जाता है, ट्रैवल फ्रेंडली है। ये ग्लो गोल्ड वाला मैंने अपने फेस पे लगाया है और मुझे ये रोज़ गोल्ड वाला भी बहुत पसंद है। क्यूट पैकेजिंग है, अच्छा वर्क करता है एज अ हाईलाइटर, तो ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ सेटिंग स्प्रे। एक टिप देती हूँ, डायरेक्ट मत स्प्रे करो, इसको पहले स्पॉन्ज में स्प्रे स्प्रे करो और उसके बाद आप अपने हाथों पे एक्स्ट्रा निकाल लो इसका जो भी रहेगा स्प्रे, एंड then आप अपने फेस के मेकअप के ऊपर लगाओ। पहले हाईलाइटर को ब्लेंड करो, फिर ब्लश को, फिर बाकी के फेस को। इससे आपका मेकअप इंटैक्ट रहता है थ्रू आउट the day. दो आपको दिखा रही हूँ, एक तो NY Bae का मैट वाला है सेटिंग स्प्रे और एक है ड्यूवी फिनिश वाला सेटिंग स्प्रे। सो आप जिस भी तरीके का मेकअप करते हो आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हो। दोनों ही बहुत ही अच्छा वर्क करते हैं। सिर्फ डेढ़ सौ के हैं, ट्वेंटी परसेंट एक्स्ट्रा ऑफ है और up to fifty percent off तो चल ही रहा है। सो गाइज, मेरा कोड यूज़ करोगे तो आपको एक्स्ट्रा टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। So don't forget to check this out. What are you waiting for? Go and shop.
सबसे पहले जान लेते हैं सी सेक्शन मतलब क्या होता है। जब माँ के पेट से बच्चा बाहर आता है तो वो दो तरीके से बाहर आ सकता है। एक तरीका होता है कुदरती तरीका, नेचुरल बर्थ, जिसे वजाइनल बर्थ कहते हैं। वजाइना के थ्रू बच्चे की डिलीवरी होती है। ये प्रकृति और कुदरत ने बनाया है तरीका, जो कि हेल्दी है और बहुत अच्छी है, आसान है और रिकवरी माँ की जल्दी हो जाती है। कभी कभी बच्चे का नॉर्मल रूप से बाहर आना थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। बेबी और माँ की हेल्थ के लिए कुछ सिचुएशंस ऐसी आ जाती है जिसकी वजह से डॉक्टर डिसीजन लेते हैं कि अब वजाइनल बर्थ नहीं हो सकता है, तो आपके नाभि के नीचे एक चीरा लगाते हैं और वहां से आपका सर्जरी होता है एंड then baby को बाहर निकालते हैं। आपकी पेट की लेयर काटते हैं और बच्चे को बाहर निकालते हैं। तो ये होता है सी सेक्शन, जहां सर्जरी से बच्चा होता है। अब सी सेक्शन क्यों होता है, कौन सी ऐसी प्रॉब्लम आती है जिसकी वजह से सी सेक्शन कराना पड़ता है, कब रिकवरी हो जाती है, कितना टाइम लगता है, इसके बारे में डिटेल में भी बात करूंगी। लेकिन उससे पहले आपके लिए कुछ सवाल है मेरे, उसके जवाब आप मुझे दो। सबसे पहले बता दूं कि मेरी डिलीवरी मई में होने वाली है, तो मई में मुझे पता चलेगा मेरा नॉर्मल होगा या सी सेक्शन होगा। दोनों के बारे में मैंने नॉलेज इकट्ठी कर ली है अपनी, तो मैं मेंटली प्रिपेयर हूँ दोनों के लिए। लेकिन हमारे आसपास जो लोग रहते हैं ना, वो हमें बोलते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी अच्छी होती है, सी सेक्शन अच्छा नहीं होता है। नॉर्मल डिलीवरी नेचुरल होती है जो प्रकृति ने बनाया है। और पहले, बहुत सालों पहले, हमारे पेरेंट्स के टाइम की बात कर रही हूँ, मोस्टली सारी डिलीवरीज नॉर्मल होती थी। लेकिन आज का टाइम अगर आप देखोगे ना तो मोस्टली सी सेक्शन डिलीवरीज होती है। आप अपने जान पहचान में दस औरतों से मिल लो जो प्रेग्नेंट हुई हो और उनका बच्चा हुआ हो, दस में से मेरे जान पहचान में ऐसे लोग हैं कि आठ बोलेंगे कि हमारा सी सेक्शन हुआ था और एक से दो लोग ही होंगे जो बोलेंगे नॉर्मल डिलीवरी हुई थी। ऐसा क्यों? जबकि नॉर्मल डिलीवरी नाम से ही नॉर्मल है तो ये चीज नॉर्मल होनी चाहिए। और सी सेक्शन तब होता है जब कोई इमरजेंसी केस होता है, जब कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जब माँ और बच्चे की हालत सही नहीं होती, उनकी जिंदगी पे बात बनाती है, तब सी सेक्शन इमरजेंसी में किया जाना चाहिए। लेकिन उल्टा हो गया है। डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन के हिसाब से दस से पंद्रह प्रतिशत रेट होना चाहिए सी सेक्शन डिलीवरी का, क्योंकि इतनी ही इमरजेंसी या कॉम्प्लिकेशन होते होंगे, सबके कॉम्प्लिकेशंस तो पॉसिबल नहीं है। बट रियलिटी अगर आप देखोगे तो बहुत सारे स्टेट्स इंडिया में ऐसे हैं जहां पचानवे परसेंट से भी ज्यादा डिलीवरीज सी सेक्शन के थ्रू होती है अकॉर्डिंग टू स्टडीज। तो क्या पचानवे परसेंट सिचुएशंस में कॉम्प्लिकेशंस होते हैं? हर किसी को कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाती है, ऐसा क्यों होता है? ये सवाल अगर आप अपने बड़े बुजुर्गों से करोगे तो लोग कहते हैं कि डॉक्टर और हॉस्पिटल पैसे कमाने के लिए करते हैं, क्योंकि नॉर्मल डिलीवरी में पैसा कम मिलता है और टाइम बहुत ज्यादा लगता है, और सी सेक्शन पांच मिनट लगते हैं, पूरी सर्जरी में मुश्किल से आधा एक घंटा लगता है, जल्दी हो जाता है और पैसे उसमें बहुत लगते हैं, तो हॉस्पिटल्स को प्रॉफिट बहुत ज्यादा होता है। तो कई लोग बोलते हैं कि पैसे कमाने के लिए हॉस्पिटल्स वाले ऐसा करते हैं, नॉर्मल डिलीवरी के चांसेस होते हुए भी वो अपने पेशेंट को बोलते हैं कि नहीं, कॉम्प्लिकेशन है और सी सेक्शन ही करना पड़ेगा। और डिलीवरी के टाइम अगर आप पेरेंट हो और आपको ऐसे कोई बोल दे कि नहीं बच्चा प्रॉब्लम में है, आपको सी सेक्शन कराना पड़ेगा, तो हर माँ बाप यही बोलेगा कि कुछ भी हो बच्चा सेफ निकाल दो, चाहे वो नॉर्मल से हो चाहे सी सेक्शन के हो, आप पैसे खर्च करने को तैयार हो जाते हो। सो, मैं वो चीजें बोल रही हूँ जो अक्सर आपस में लोग बातें करते हैं, बोलते हैं, है ना।
मैंने यही सब सुना है। मेरे जितने भी नोन में है सब यही बोलते हैं कि डॉक्टर तो यही करते हैं, हॉस्पिटल वाले तो यही करते हैं। लेकिन मैं आपसे जानना चाहती हूँ, आपको क्या लगता है, आपके साथ क्या केस हुआ है? क्या आपको लगता है कि नॉर्मल आपका हो सकता था और हॉस्पिटल वालों ने पैसे बनाने के लिए सी सेक्शन कर दिया, या आसपास के लोग जो रहते हैं आपके उनके नॉर्मल नहीं हो रहा है, सबका सी सेक्शन ही होता जा रहा है? इसके बारे में आपकी क्या राय है? और हाँ, आपको क्या लगता है नॉर्मल डिलीवरी बेटर है या सी सेक्शन की डिलीवरी बेटर है? क्योंकि कई विमेन होती हैं जो प्लान्ड सी सेक्शन भी कराती हैं। इसके बारे में मेरी क्या थॉट्स है वो मैं आपसे बाद में शेयर करूंगी। पहले मैं आपके थॉट्स जानना चाहती हूँ, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ आपको क्या लगता है, बॉडी रिकवर कर पाती है सी सेक्शन? सी सेक्शन क्या बहुत खतरनाक होता है जैसा लोग बोलते हैं, बहुत टफ होता है, हार्ड सर्जरी होती है, क्या ऐसा होता है वाकई में? मेरी स्टेटमेंट के लिए वीडियो एंड तक देखो। चलो बात करते हैं कि आखिर सी सेक्शन होता कैसे है। तो जब आपको लेबर पेन स्टार्ट हो जाता है, डॉक्टर को लगता है कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो सकती है, या फिर डॉक्टर पहले से आपके साथ बात करके या आपका चेकअप करके प्लान सी सेक्शन होता है, कभी कभी अनप्लान्ड होता है, इसके बारे में बाद में बात करूंगी। पहले मैं आपको बताती हूँ एक्चुअल में होता कैसा है। सी सेक्शन के प्रोसीजर को स्टार्ट करने से पहले आपको एनेस्थीसिया दे दिया जाता है ताकि आपको ऑपरेशन का एहसास ना हो। आप इस टाइम होश में होते हो, बेहोश नहीं किया जाता है इस ऑपरेशन के लिए। आपके निचले हिस्से को पूरा सुन कर दिया जाता है और डॉक्टर फिर उसको प्रेस करके चेक भी करते हैं कि आपको फील हो रहा है या नहीं हो रहा, दवाई ने काम किया या नहीं किया। आपके एब्डोमिनल को एंटीसेप्टिक से क्लीन कर देते हैं। वैसे एक वीडियो भी बहुत वायरल हुई थी जहां पे डॉक्टर अपने नौ साल के बच्चे को सिखा रही थी कि किस तरीके से सी सेक्शन होता है पूरा डेमो के थ्रू। इतनी इन्फॉर्मेशन उन बच्चों में होती है जिनके पेरेंट्स एजुकेटेड होते हैं, डॉक्टर्स होते हैं, वो अच्छे से एक्सप्लेन करते हैं। बट आपको घबराने की जरूरत नहीं क्योंकि Be Natural की रेखा है आपको सब चीज एक्सप्लेन करने के लिए। सी सेक्शन का प्रोसेस बहुत ही सिंपल है और बहुत जल्दी हो जाता है। सिंपल इन the sense कि जैसे ही आपके पेट में चीरा लगा, बच्चे को बाहर निकाला, उसकी नाड़ काट दी, बच्चे को क्लीन कर दिया गया एंड then आपको दे देते हैं स्किन टू स्किन कॉन्टैक्ट के लिए। एंड उसके बाद प्लेसेंटा बाहर निकाला जाता है, फिर आपके पेट का जो चीरा लगाया होता है उसको अच्छी तरीके से सिल दिया जाता है। सर्जरी बहुत जल्दी हो जाती है लेकिन रिकवरी में टाइम लगता है। नॉर्मल डिलीवरी में रिकवरी में उतना टाइम नहीं लगता, माँ बहुत जल्दी अपने आप को रिकवर कर लेती है, पर सी सेक्शन में थोड़ा आपको टाइम लग जाता है। नॉर्मल डिलीवरी जब होती है तो एक से दो दिन में आपको हॉस्पिटल से छुट्टी मिल जाती है, लेकिन सी सेक्शन के बाद आपको हॉस्पिटल से दो से तीन दिन में छुट्टी मिलती है, या फिर डिपेंड करता है कि आपका सर्जरी नॉर्मल हुआ या उसमें भी कोई कॉम्प्लिकेशन थे या डॉक्टर चाहते हैं कि और ज्यादा आप उनके ऑब्जर्वेशन में रहो, तो वो डिपेंड करता है। लेकिन फिर भी नॉर्मल डिलीवरी से थोड़ा सा मुश्किल सी सेक्शन में हो जाता है आपका रिकवर होना। वैसे नॉर्मल डिलीवरी के दौरान आपको पेन हो सकता है, लेकिन जब सी सेक्शन हो रहा होता है उस टाइम सर्जरी के पर्टिकुलर टाइम आपको कोई पेन का एहसास नहीं होता है, लेकिन जैसे ही एनेस्थीसिया का असर कम होता है आपको पेन होता है, वो पेन एहसास होता है। सी सेक्शन की डिलीवरी को भी डिलीवरी ही माना जाता है। कई लोग बोलते हैं कि सी सेक्शन हुआ है वो कोई डिलीवरी थोड़ी ना है, नहीं, वो भी टफ होती है, उसमें भी दर्द होता है।
ये तो मैंने आपको सी सेक्शन का प्रोसेस बता दिया, लेकिन लोग बहुत ज्यादा डर में रहते हैं सी सेक्शन के नाम से। कई लोग बोलते हैं कि आप रिकवर नहीं कर पाते हो, आपकी बॉडी खराब हो जाती है, जिंदगी बर्बाद हो जाती है, आप हैवी चीजें नहीं उठा सकते हो, बहुत कॉम्प्लिकेशंस आपको हो जाता है, लाइफ टाइम आपको आपकी बॉडी से प्रॉब्लम रहती है, रीढ़ की हड्डी में दर्द होता है और भी बहुत कुछ आपको बोलते हैं कि ऐसा ऐसा होता है। इससे पहले कि मैं आपको बताऊं, आप मुझे कॉमेंट करके बताओ, अगर आपका सी सेक्शन या आपके घर में किसी का सी सेक्शन हुआ है तो क्या उनकी जिंदगी हमेशा के लिए बर्बाद हो जाती है, क्या उनकी बॉडी हमेशा के लिए खराब हो जाती है? मैं एक अपना स्टेटमेंट दूंगी, लेकिन जो लोगों ने एक्सपीरियंस ये सब चीजें कर रखी हैं उनके मुंह से ये बात सुनकर के आपको ज्यादा पता चलेगा, ग्रेविटी ऑफ सिचुएशन आप ज्यादा समझ पाओगे। तो प्लीज कमेंट जरूर करना जिन जिनका सी सेक्शन हुआ या जिनको आप जानते हो। सो, मैंने अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से पूछा कि क्या वाकई में सी सेक्शन के बाद जिंदगी बर्बाद हो जाती है, बॉडी खराब हो जाती है, रिकवर करना मुश्किल हो जाता है? तो उन्होंने मुझे सिंपली बोला ये एक सर्जरी है और बहुत मेजर सर्जरी नहीं है। बहुत सारी सर्जरीज ऐसी होती है जिसके अंदर बहुत ज्यादा ब्लड लॉस होता है, इसमें इतना ब्लड लॉस नहीं होता है और बॉडी रिकवर कर लेती है। मेरे डॉक्टर ने बोला कि उनका खुद भी सी सेक्शन से डिलीवरी हुआ है और मेरी बॉडी तो एकदम फिट है, ऐसा कुछ नहीं है, मैं अपने सारे डे टू डे काम कर पाती हूँ। और इनफैक्ट मैंने भी अपनी लाइफ में बहुत सारी विमेन को देखा है जिनका सी सेक्शन हुआ है बट वो नॉर्मल लाइफ जी रही है, उनकी जिंदगी खराब नहीं हुई, उनकी बॉडी बर्बाद नहीं हुई, ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो ऐसा नहीं है कि सी सेक्शन के बाद आपकी बॉडी बर्बाद हो जाती है। देखो फर्क तो पड़ता ही है, ऑफकोर्स एक सर्जरी के बाद उसका निशान रह जाता है, धीरे धीरे वो हील भी हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको बोला कि इंडिया में कई सारे स्टेट्स ऐसे हैं जहां पे पचानवे परसेंट से भी ज्यादा लोगों के सी सेक्शन हो रहे हैं। तो क्या पचानवे परसेंट विमेन की बॉडी बर्बाद हो रही है? क्या ये फैक्ट है? आपको क्या लगता है? चाहे नॉर्मल डिलीवरी हो चाहे सी सेक्शन हो, आपको डरना और घबराना बिल्कुल भी नहीं है। पहले से ही सोच लोगे कि जिंदगी खराब, बॉडी बर्बाद, फिर तो आपका रिकवर करना ही मुश्किल हो जाएगा। रिकवर करने के लिए आपको मोटिवेटेड होना बहुत ज्यादा जरूरी है। सो प्लीज आप इन सब चीजों की टेंशन ना लो, अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से बात करो इन सब चीजों के बारे में अगर आप प्रेग्नेंट हो तो वो आपको और अच्छे से मोटिवेट कर पाएंगे। अब दो इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बता देती हूँ कि सी सेक्शन का प्लान पहले से ही, डिलीवरी से पहले ही प्लान कर लेते हैं डॉक्टर एंड पेशेंट की ये नॉर्मल डिलीवरी नहीं हो पाएगी और सी सेक्शन ही कराना पड़ेगा। और कभी कभी होता है कि सब कुछ नॉर्मल चल रहा होता है, सब कुछ अच्छा होता है, लेकिन अचानक सी सेक्शन करने की जरूरत पड़ जाती है। और तीसरी सिचुएशन तो तब होती है जब लोग कहते हैं कि हॉस्पिटल पैसे ठगने के लिए, पैसे बनाने के लिए लोगों का सी सेक्शन कर देते हैं। तो ये तीसरे वाले के बारे में I am not sure, आपको कमेंट करके बताना होगा, लोगों को अवेयर करना होगा। तो पहले दो की बात कर लेते हैं। तो जब आपकी प्रेगनेंसी प्लान्ड होती है कि प्लान्ड सी सेक्शन होने वाला है तो, तो प्लान क्यों होता है? तो आपका प्लान्ड सी सेक्शन तब होता है जब लेबर के दौरान आपको पता चलता है कि बेबी का जो हेड है वो माँ के पेल्विस से बहुत ज्यादा बड़ा है साइज में, मतलब पैसेज में रास्ता ही नहीं है इतना कि बेबी अपने हेड के थ्रू पास कर पाए। वैसे आपको पता ही होगा कि जब बेबी वजाइना के थ्रू बर्थ लेता है तो सबसे पहले सर बाहर आता है, कोई और बॉडी का पार्ट वहां पे हो तो नॉर्मल डिलीवरी पॉसिबल नहीं है। अगर आपकी पहली डिलीवरी सी सेक्शन से हुई हो तो दूसरी डिलीवरी सी सेक्शन से मोस्टली होती है। ऑल्दो ये पॉसिबल है कि पहला सी सेक्शन हुआ है तो दूसरा भी नॉर्मल हो जाए, पर कई केसेस में ऐसा होता है कि पहला सी सेक्शन है तो दूसरा नॉर्मल नहीं हो पाता है, कई सारी कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं, कभी कभी जो स्टिचेस वहां लगे होते हैं वो फटने का डर रहता है, तो दिक्कतें होती हैं। तो ऐसे सिचुएशन में डॉक्टर डिसाइड कर सकते हैं कि आपका पहला सी है तो दूसरा भी सी होगा, बट नॉर्मल होने के चांसेस भी होते हैं, इस बात का भी ध्यान। कभी कभी बहुत ज्यादा मल्टीपल प्रेगनेंसीज होती है, मतलब जुड़वा तिड़वा बच्चे पेट में होते हैं, तो वो नॉर्मल डिलीवरी के थ्रू पॉसिबल कभी कभी नहीं हो पाता है, तो ऐसे में डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि सी सेक्शन।
कभी लेना है।
प्लेसेंटा एकदम लो यूट्रिन लाइन में अटैच हो जाती है और बेबी को बाहर आने का जगह ही नहीं मिलता है, ऐसे में सी सेक्शन कराना पड़ता है। तो ये सारी सिचुएशन जब होती है तो सी सेक्शन होता है प्लान, बट कभी कभी अनप्लान्ड हो जाता है, कभी कभी अचानक से कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ जाती है, जैसे कि failure of labour to progress, और फिर ऐसे में डिलीवरी नॉर्मल हो ही नहीं पाती है, वो प्रेशर ही नहीं आता। कभी कभी जो कॉर्ड होती है ना वो बच्चे के गले में फंस जाती है, तो ऐसे में कॉम्प्लिकेशंस हो जाता है, तो तुरंत सी सेक्शन करना पड़ जाता है। कभी कभी अम्बिलिकल कॉर्ड बेबी के बाहर आने से पहले बाहर आने लग जाता है, तो उस टाइम सी सेक्शन करना पड़ता है। जो यूट्रस की वॉल है उससे प्लेसेंटा सेपरेट होने लग जाता है, तो ऐसे में सी सेक्शन अर्जेंट करना पड़ता है। फीटल डिस्ट्रेस, कभी कभी बेबी की हार्ट रेट सही नहीं रहती है, बेबी स्ट्रेस में चला जाता है, कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं, उस टाइम डॉक्टर डिसाइड करते हैं कि बेबी लेबर पेन को और ज्यादा टॉलरेट नहीं कर पाता है, तो सी सेक्शन की जरूरत पड़ती है। तो ऐसे ही कुछ कॉम्प्लिकेशंस अर्जेंट आ जाते हैं कि पहले से नॉर्मल डिलीवरी प्लान होती है, लेकिन डॉक्टर मजबूर हो जाते हैं सी सेक्शन करने में। अब ये सब तो डॉक्टर के हाथ में होता है, हम लोगों को नहीं पता होता है कि अंदर क्या चल रहा है, तो हमें तो जो डॉक्टर बोलते हैं हम वही डिसीजन लेते हैं। तो गाइस ये तो थी कहानी सी सेक्शन की। नॉर्मल डिलीवरी की कहानी मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। इसके बारे में लड़कियों को पता होना चाहिए, अवेयरनेस होना चाहिए। लोगों में अवेयरनेस की कमी है तभी डॉक्टर्स या हॉस्पिटल वाले उनको बेवकूफ बना देते हैं। बाकी आपका एक्सपीरियंस क्या रहा है डिलीवरी के दौरान, नॉर्मल हो या सी सेक्शन, वो जानने के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। और मेरा एक्सपीरियंस क्या होने वाला है मई में <laughs> वो जानने के लिए भी मैं एक्साइटेड हूँ, और आपके साथ डेफिनेटली मैं शेयर करूंगी मेरी डिलीवरी स्टोरी, वो अगर नॉर्मल हो या सी सेक्शन हो, let's see क्या होता है। कोशिश तो यही है कि नॉर्मल ही रहे, लेकिन कुछ कॉम्प्लिकेशंस कब क्या हो जाए कोई नहीं जानता। मेरी प्रेगनेंसी व्लॉग जर्नी देखने के लिए मेरा व्लॉग चैनल है मिस्टर एंड मिसेस प्रिंस, उसको जरूर फॉलो कीजिएगा। That's it for today. मैं आपसे फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बाय गाइस।